अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ NadiyaTanvir और आप देख रहे हैं all about baking by NadiyaTanvir। तो जनाब मैं आज आपको बनाना सिखा रही हूँ cinnamon rolls परफेक्ट रेसिपी जो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। मैं इसलिए ये बात कह रही हूँ क्योंकि ये मेरी पर्सनल रेसिपी है और इसको मैंने अपने एक्सपीरियंस के साथ मॉडिफाई किया है, ठीक है। आप जब दूसरी वीडियोस देखोगे ना आपको समझ ही नहीं आएगी, वो इतना मुश्किल बना देते हैं, लेकिन जो मैं सिखाऊंगी ना आप मुझे आप बेट लगा सकते हो कि आप घर में हर कोई बना सकता है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें butter जो जाएगा आप घर का बना हुआ भी butter यूज़ कर सकते हो। ये वाहिद एक बेकरी की ऐसी चीज़ है जिसमें आप घर का butter यूज़ कर सकते हो। नज़रें मेरे हाथों पे रखनी है, मुझे सुनते जाना है, कोई पॉइंट मिस करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। अच्छा, मैं कप मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में दूंगी, अभी मैं ग्राम्स में आपको बता रही हूँ। 250 ग्राम हमने मैदा लिया और इसके बाद हम इसमें जो काम करेंगे वो साथ साथ आपने देखते जाना, ठीक है। अच्छा, ये कोई इतने मज़े के बनते हैं और ये ऐसी रेसिपी है जो आपको हमेशा एक्सपेंसिव क्लास पे करके, आपको फ़ीस पे करके ले, ए, सीखते हो आप। आपको नॉर्मली इसकी परफेक्ट रेसिपी नहीं मिलती, लेकिन मैं आपको सिखा रही हूँ, आपने ऐसे ही बनाना है। अब ये देखो चीनी है, ये शीशे की प्याली में मैंने 25 ग्राम चीनी डाली है, ठीक है। और उसके अंदर मैंने आधा कप दूध डाला है, 100 ग्राम, ठीक है। वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूँगी, अभी आप बस देखते रहो। नीम गर्म दूध है। इसके अंदर हम डालेंगे जनाब ईस्ट। आपको पता है मैं ये वाला ईस्ट यूज़ करती हूँ, साफ़ इंस्टेंट, यानी कि इंस्टेंट ईस्ट है। आपने इसमें वन एंड हाफ टी स्पून ईस्ट का डालना है। अच्छा, मैं ना डिस्क्रिप्शन में जो लिखती हूँ ना वो मेरा बेटा लिखता है, उसमें कोई कमी पेशी हो जाए तो आप मेंशन कर दिया करो, फिर मैं उसे करेक्ट करवा लेती हूँ, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता ना, इतना लंबा डिस्क्रिप्शन भी लिखूँ, क्या करूँ। अच्छा, अब ये देखो इसमें मैंने butter डाला है। Butter इसमें कितना जाएगा, 30 ग्राम्स butter जाएगा, मेल्टेड butter, बहुत नरम butter, सख्त वाला नहीं जाएगा इसमें। पिघला के डाल लो, कैसे भी डालो, आप देख लो कितना नरम मैंने डाला है, ठीक है। सिर्फ़ और सिर्फ ये 5 चीज़ों से आपके cinnamon rolls बनने हैं। और मैं कहती हूँ मेहमानों के आगे आपने जब पेश करने ना तो वाह वाह ही हो जानी है, इतने ज़बरदस्त बनते हैं ये। और मैंने ना रिक्वेस्ट करनी है आप लोगों से, बल्कि आप लोगों की ये असाइनमेंट है, आप लोगों ने मुझे बना के दिखाने हैं। आपकी एक एक बंदे की तस्वीर मुझे इंस्टाग्राम पे आ जानी चाहिए। अब ये देखिए 1 टीस्पून मैंने दालचीनी का पाउडर इसके अंदर डाला है, ठीक है। दालचीनी का पाउडर आराम से मिल जाता है आपको, पिसी पिसाई घर में ना पीसने लग जाना, वो फिर भी मोटे मोटे दाने रह जाएंगे, वो अच्छा नहीं लगेगा। अच्छा जी, मुझे किसी ने कहा आपके इसलिए चीज़ें अच्छी बन जाती हैं क्योंकि आपका तो मशीन है आपके पास। चलो भाई, जो अल्लाह ने मुझे 2 हाथ दिए हैं वो भी तो मशीन ही है ना। <laughs> तो मैंने कहा चलो भाई ये शिकवा भी दूर कर देते हैं, हाथ से बना के दिखा देती हूँ, कोई मसला नहीं है। आपने देखना है कि इसकी dough कैसे गूंदनी है, dough इसकी बहुत नरम गूंदनी है। अच्छा, इसमें टोटल जाएगा जी डेढ़, यानी आधे कप और 1/4 कप इस तरह का दूध जाएगा। आधा कप जो दूध था उसके अंदर मैंने ये सारी चीज़ें मिक्स करके डाली। अब ये इसमें थोड़ा सा हमें दूध की ज़रूरत है तो मैंने आधा ये 1/4 कप दूध और लिया, यानी टोटल 150 ग्राम दूध जाएगा। इससे ज़्यादा भी जा सकता है, <clears throat> ज़रूरी नहीं है कि जो मैंने मेजरमेंट है वही हो, लेकिन आपने एकदम से 150 ग्राम नहीं डालना, इस वजह से मैंने पहले 100 ग्राम लिया, फिर बाद में 50 ग्राम लिया। ओके, ताकि ये ना हो कि भाई आपकी जो डो है एकदम से बहुत ही रनी हो जाए। आपने बनानी रनी डो ही है। ये देखो जिस तरह मैं बना रही हूँ ना, ये इतनी चिपकी चिपकी, इतनी ही सॉफ्ट हो। और आपने मेरे हाथों की मूवमेंट को देखना है, अगर आपके पास मशीन नहीं है ना तो फिर आपने इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है कि नादिया किस तरह बना रही है, क्योंकि आपकी डो इस तरह की हो। ये पिज़्ज़ा या आप समझो चिकन ब्रेड वाली डो नहीं है, ये हमें बहुत ज़्यादा नरम गूंदनी है। आप देख रहे हो ना मैं किस तरह से गूंद रही हूँ। इसमें हमने दूध में चीनी, ईस्ट, नमक और क्या कहते हैं मक्खन और बस ये चीज़ें डाली और उसके बाद हम उसे गूंदना शुरू किया। एक टीस्पून हमने इसमें दालचीनी का पाउडर डाला। वैसे ओरिजिनल रेसिपी में कम जाता है, लेकिन ये मेरी अपनी पर्सनल रेसिपी है तो इसमें मैंने ये वेरिएशन की, मुझे ये अच्छी लगी। आपने ज़रूर ऐसे ही ट्राई करना है। अच्छा, ये पतीला में भी बन जाएंगे, बस आपने टेम्परेचर का ध्यान रखना है। पतीला में ऊपर से कलर नहीं आएगा, लेकिन आप ऐसा कर सकते हो। अच्छा, अब ये देखो कितनी चिपकी हुई डो लग रही है ना, लग रहा है ना रनी हो गई है। कभी पिज़्ज़ा की या चिकन ब्रेड की डो रनी हो जाए ना, उसमें थोड़ा सा मैदा डाल लो ऊपर से, कोई परेशानी की बात नहीं है। आपको अक्सर लोग परेशान हो जाते हैं कि ये तो रनी हो गई, कोई मसला नहीं। जैसे आटा नरम पड़ जाए तो उसमें थोड़ा सा हम सूखा आटा डाल देते हैं, इस तरह सूखा मैदा डाल दें, कुछ भी नहीं होता। लेकिन ये जो है ना, ये cinnamon rolls की डो, अब ये देखिए थोड़ा सा मैंने हाथ में butter लेके उसको गूंदना शुरू किया, उठा उठा के पटक रही हूँ मैं डो को ना। जैसे ही आप इसे पटकते हैं ना मक्खन वाले हाथ के साथ, साथ ही ये एकदम से बाइंड होना शुरू हो जाती है। ये देख रहे हो आपके देखते ही देखते मैं बस ऊपर से नीचे इसको ज़ोर से पटकती हूँ परात के ऊपर। ये प्रोसेस आपने ज़रूर करना है, गिन लो चाहे बीस दफ़ा, बीस दफ़ा आपने इस डो को उठा के पटकना है। ओके, ये आपने करना। और देखो कितनी सॉफ्ट डो बनी है। ये देखें एंड पे फिर थोड़ा सा मक्खन मैंने हाथ पे लेके इसको हल्का सा गूंदा और दैट्स इट, हमारी डो हो गई है रेडी। आपकी डो भी इतनी नरम हो, सख्त डो नहीं रखनी। और ये eggless है, सबसे अच्छी बात है कि ये eggless है। अच्छा, इसमें अंडा भी डाल देना, मसला कोई नहीं है, लेकिन मैंने एक चीज़ देखी है कि cinnamon rolls में अगर आप अंडा ना भी डालो ना तो वो तब भी बड़े बेहतरीन बन जाते हैं। अंडे वाले भी बहुत अच्छे बनते हैं, सेम रिजल्ट आता है जिस तरह मैं आपको सिखा रही हूँ। तो eggless बना लो, अगर दिल कर रहा है तो अंडा भी डाल लो आप, मसला कोई नहीं होता। अच्छा, ओरिजिनल रेसिपी में अंडा है, लेकिन मैंने अंडे के बगैर बनाया, बहुत मज़े के बने, मैं क्या बताऊँ। अब इसे एक घंटे के लिए आपने प्रूफ होने के लिए रख देना। अब हम जब डो को राइज होने के लिए रखते हैं तो उसके लिए कौन सी टर्म यूज़ करते हैं, प्रूफिंग, ठीक है, हम उसे प्रूफ कर रहे हैं। अच्छा जी, अब ये देखो, ये है हमारे पास जी brown sugar, 75 ग्राम है, 90, ए, ए, मेरा मतलब है 75 ग्राम है, 90 कह रही हूँ मैं आपको। अच्छा जी, उसके बाद आप इसमें शक्कर भी यूज़ कर सकते हो, कोई मसला नहीं। अब आपने इसमें cinnamon powder डालना है 12 ग्राम या तीन टेबल स्पून, तीन टीस्पून थोड़े से भर के, क्योंकि इसमें cinnamon ज़्यादा जाती है तो आपने कंजूसी नहीं करनी है। आप अगर ग्राम्स में ले रहे हो तो आपने बस 12 ग्राम डाल देना है, लेकिन अगर आप स्पून्स में ले रहे हो तो आपने थोड़े से स्पून्स को ना भर के लेना है, थोड़ा सा टी स्पून्स को थोड़ा भर लेना है, ठीक है। इन दोनों को मिक्स करके साइड पे रख देना है।
brown sugar को और आपने cinnamon powder को। आप शक्कर भी ले सकते हो, लेकिन शक्कर कौन सी लेनी है? जो थोड़ी ब्राउन होती है, पुरानी शक्कर होती है ना, वो लेनी है आपने। अच्छा जी, अब इस dough को ना मैंने बेलना शुरू कर दिया, इसे हमने बड़ा बेलना है। अच्छा, ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, मोटी मोटी रखते हैं रोटी ना इसकी, लेकिन मैंने इसको पतला बेला है क्योंकि इतने फूल जाते हैं। तो मैं आप देखना मैं कितने पतले काटूंगी और उसके बाद वो कितने बड़े हो जाएंगे। ठीक हो गया। अच्छा जी, कल मैंने आपको दी थी असाइनमेंट कि भाई आप लोगों ने ना पाँच पाँच मैसेज करने हैं। काफ़ी लोगों ने ईमानदारी से पाँच पाँच मैसेज किए, लेकिन जो है ना, कौन है जी ये निगहत शबाना, इन्होंने तो काउंटिंग ही लिख दी। <laughs> मुझे इतनी हंसी भी आई। मैं कहा निगहत ये आपने चीटिंग की है मेरे साथ। उन्होंने एक मैसेज में लिखा वन, फिर टू, फिर थ्री। मैं कहा देखो ज़रा यार, पाकिस्तानियों को कोई काम कह दो ना, उन्होंने बीच में जुगाड़ ज़रूर लगानी होती है। <laughs> अच्छा ये देखिए जनाब, मैंने butter इसमें डाल दिया था ना, स्प्रेड कर दिया था। अब इसके ऊपर मैं शुगर और cinnamon वाला पूरा अमेज़ा छिड़क रही हूँ, आपने भी इसी तरह छिड़कना है। अच्छा जी, हनी ताहिर के बहुत प्यारे मैसेज थे। Cook food with Saroj Trivedi, इनके बहुत प्यारे मैसेजेस आते हैं मुझे, thank you Saroj. रिजा सलमान के बहुत प्यारे मैसेजेस थे, इन्होंने पांचों मैसेज बहुत प्यारे किए। हमारी नूरजहाँ अब्दुल्ला कनाडा वाली जो हैं, उन्होंने इतने प्यारे मैसेजेस किए, बहुत प्यारे उनके मैसेजेस थे। अच्छा, ज़रार में नहास हैं, सोबी नवाज़ हैं, चंद्रिमा का बहुत प्यारा मैसेज था, रिजवाना मुनीर का बहुत प्यारा मैसेज थे, बहुत ही बेस्ट मैसेज था रिजवाना का, मेरा दिल खुश हो गया, thank you Rizwana. अच्छा, नूरी स्टूडियो के बहुत प्यारे मैसेज थे। इसके अलावा इतने ढेरों मैसेजेस थे, जिसका नाम ना लूँ तो उसका दिल दुखेगा, लेकिन मुझे आप लोगों से बहुत प्यार है, मेरा दिल करता है आप लोगों से मिलने का। अच्छा जी, ये देखिए जनाब, मैंने ऐसे रोल बना दिया। आपने बस नज़रें तो मेरे हाथों पे ही रखी है ना। आपने ऐसे रोल बना के जनाब इसको इस तरह से रखना है, काट के छुरी से, कुछ धागे से काट लेते हैं, लेकिन छुरी से भी भाई छुरी तेज़ ले लो उससे भी कट जाते हैं। अब ये देखिए बारह हमारे बने हैं इस तरह से, ठीक है, और ये कुछ छोटे छोटे बच गए थे, मैंने छोटे वाले पैन में रख लिया। अब आपको आप देखो मैंने इसे कितनी फासले पे रखा है, इसे थर्टी मिनट्स की प्रूफिंग के लिए रखना है। थर्टी मिनट के बाद प्रूफ होने के बाद जनाब इनकी ये शक्ल आएगी। अच्छा, जो मैंने गलती की है आपने नहीं करनी। इनके जो साइडें खुली हुई हैं ना, ये जो जहाँ पे स्पाइरल बंद हो रहे हैं, वो एक ही रुख में रखने हैं आपने। मैंने तो कोई इधर कोई उधर रख दिया ना, आपने एक रुख में रखने हैं ताकि वो और ख़ूबसूरत और देखने में प्यारे लगे। अब आपने थोड़ा सा मेल्टेड butter जो है ना वो इसके ऊपर हल्का सा लगा देना है। अच्छा जनाब, इस रेसिपी में ना butter बहुत ज़्यादा जाता है, तो आपने butter घर का निकला हुआ जो मलाई से हम निकालते हैं वो भी यूज़ कर लो आप, कोई मसला नहीं है। बस आपने कोशिश करनी है उसमें पानी ना हो। ओके चले जनाब, ये कितनी आसान रेसिपी है, इसमें कुछ है मुश्किल? दालचीनी घर की पिसी हुई नहीं लेनी, बाहर की पिसी हुई लेनी है। अच्छा, चीनी जो है ना अब हमने dough के अंदर भी डाली है, इसके अंदर brown sugar भी गई है। तो आपने हम इसकी frosting करते हैं cream cheese के साथ, ठीक है। अच्छा ये देखिए लोअर रॉड पे मैं इसे बेक करने के लिए रखा है 180 डिग्री पे 12 से 15 मिनट, और एंड पे सिर्फ 2 मिनट के लिए ऊपर वाली रॉड ऑन करेंगे कलर देने के लिए। अगर आप पतीला में बनाओगे तो फिर आपके कलर इतना ज़्यादा नहीं आएगा। और लेकिन ये देखना, आप जब ये रेसिपी ट्राई करोगे, लोग कहते हैं जी अंडे से सॉफ्ट बनते हैं, बिल्कुल नहीं, अंडे के बगैर भी बहुत सॉफ्ट बनते हैं। मैं आपको भी खा के भी दिखाऊंगी। <laughs> अच्छा जी, अब ये आ गया cinnamon roll की frosting. दूध हमने कितना लिया है? पचास ग्राम, पचास ग्राम दूध, और ये पक्की cream cheese है, ये देख लो आप, ठीक है। ये पक्की cream cheese है जो कि सौ ग्राम है। इसको आपने हल्का सा मिक्स मिक्स बोतल के अंदर ही करके आपने इसके अंदर ये डाल देनी है। अच्छा, cream cheese ज़रूरी है। अब आप कहोगे ना ये तो बड़ी महंगी डिश है, तो मैं तो पहले ही कह रही हूँ जनाब ये महंगी डिश है, <laughs> स्वीडिश डिश, ये स्वीडन की है। हाँ, कोई कहता है जी नॉर्थ यूरोप की है, कोई कहता है स्वीडन की है। हमें क्या लगे भाई, हम तो अच्छी से खुद भी बना लेते हैं, तो हमारे अपने मुल्क की समझो फिर आप तो ना <laughs> बहुत, बहुत मज़े की होती है। अच्छा, अब आपने, मैंने जो किया ना काम, आपने ये काम नहीं करना। आपने मक्खन को और एक टेबल स्पून चीनी को, ये मैंने चीनी डाली है, उसको पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेना, फिर उसमें दूध और cream cheese डाल देना। लेकिन अगर ऐसे भी मिक्स कर लोगे तो ज़रा मिक्स करने में ज़्यादा टाइम लगेगा। सिर्फ चार चीज़ों से इसकी frosting बनती है। और जनाब आपके पास अगर cream cheese नहीं है, छोड़ो, नहीं है कोई मसला नहीं है, दूध के अंदर आपने डालना है जी dairy cream, milk pack cream होती है ना, वो आपने मंगानी है एक डब्बा, उसके अंदर थोड़ा सा दूध डालना है पचास ग्राम, उसके अंदर आपने थोड़ा सा एक चुटकी नमक डाल देना है, और उसके अंदर आपने ना हाँ एक टेबल स्पून चीनी का डाल देना है, बस उसको मिक्स मिक्स करके ऊपर फैला देंगे हम, और butter डालना है, और बेहतरीन बनेगी। लेकिन cream cheese के साथ इसका मज़ा दोबाला हो जाएगा। अब आप देखो इसके ऊपर बबल्स बन रहे थे, पंद्रह मिनट में इतने ज़बरदस्त ये बेक हो गए। इनका साइज़ देख लो, इनका कलर देख लो, और ये गरम गरम के ऊपर ही ये वाली frosting जाएगी जो हमने cream cheese, दूध, मक्खन और चीनी वाली frosting बनाई है। ये गरम गरम के ऊपर डालनी है। ये गरम सर्व होते हैं, ये ठंडे सर्व नहीं होते। जब भी कोई गेस्ट भी आया हो तो आपने इनको हमेशा माइक्रोवेव करके देना है, थोड़ा गर्म करके ऊपर frosting डाल के। और दूसरी बात, ये सर्दियों की डिश है, इसके कॉफ़ी के साथ सर्व की जाती है। इसे सिनेबॉन भी कहते हैं, cinnamon rolls भी कहते हैं। यकीन माने इतनी क्लासी चीज़ है ये। और ना मैं चाहती हूँ कि बस हर बंदा इतने cinnamon rolls बना ले कि हर को आपसे कोई पूछे कहाँ से सीखा है तो आपको हमने नादिया से सीखा है। हाय मुझे कितनी खुशी होगी। <laughs> बस मैं पता नहीं मुझे आप लोगों से क्या इश्क मोहब्बत हो गई है कि मैं कहती हूँ कि आप लोगों को ना हर चीज़ आ जाए दुनिया में ना, बस बेस्ट बेकर बन जाओ आप। आपको कभी लगे ना कि यार ये चीज़ नहीं नादिया ने हमें सिखाई। आप अगर मेरा चैनल देखते हो तो आपको Baking में बेस्ट से भी बेस्ट होना चाहिए।
अब ये जो रेसिपी है ना, बिलीव करें जब मैंने ये रेसिपी नहीं सीखी हुई तो ना मैंने पूरा यूट्यूब खंगाल लिया, मुझे नहीं समझ आ रही थी। वो कभी कुछ कर रहे थे कभी कुछ, और उसमें इतनी चीज़ें डल गई थी कि मुझे ना frosting की समझ नहीं आ रही थी। लेकिन जो मैंने ये बनाई है ना, ये बड़ी कमाल है। ठीक है, अब आप लोगों ने ना मुझे बताना है, ट्राई करना है और वादा करें आपने ये ट्राई करना है और नीचे कमेंट भी किया करें, इससे ज़रा मेरी वीडियो को बूस्ट मिल जाएगा, ज़रा वीडियो आगे जाती है। थोड़ा सा अपनी बहन का भी ख्याल कर लिया करें, अगर आपका चैनल है तो थोड़ा ख्याल किया करें कि यार इस चैनल को हमने आगे कैसे लेके जाना है, ताकि नादिया हमें इससे भी ज़्यादा अच्छी इंटरनेशनल लेवल की चीज़ें सिखाए। तो जनाब ये ट्राई करनी है आपने। और हमारी कल की बात रह गई थी अधूरी, वो ज़रा हम आप डिस्कस कर लेते हैं। जनाब मुझे एक बड़ा ही प्यारा मैसेज इंस्टाग्राम में आया था, उन्होंने मुझे अपनी ज़िंदगी की थोड़ी सी झलक दिखाई कि नादिया मुझे बेकिंग का शौक़ है लेकिन मेरे हस्बैंड अलाउ नहीं करते और कुछ मेरे ससुराल वाले अलाउ नहीं करते हैं। मैं हैरान हो गई ये कौन सा बुरा बिज़नेस है जो वो नहीं करने देते, लेकिन ऑब्वियसली हर घर के अपने मसले मसाइल हैं। तो जनाब मैंने उनकी जब बातें सुनी ना तो मुझे सबसे ज़्यादा जो चीज़ महसूस हुई वो ये हुई कि उन्हें उनके हस्बैंड से ज़्यादा प्रॉब्लम उनकी सास को थी, उनकी जेठानी को थी, उनकी ननंद को थी। तो जनाब हम औरतें हैं, जब हम ना कहानियाँ पढ़ते हैं, हम जब फ़िल्म देखते हैं, कोई रोमांटिक फ़िल्म देख रहे होते हैं, हीरो हीरोइन के दुश्मन होते हैं सारे के सारे और उनकी शादी नहीं होने दे रहे होते हैं, तो हम लोग कह रहे होते हैं यार कैसे ज़ालिम लोग हैं, शादी क्यों नहीं होने दे रहे, उन्हें सुकून क्यों नहीं लगने दे रहे। <laughs> ससुराल में कोई लड़की दुखी फ़िल्म कहानी देख लेते हैं हम, जो भाई लड़की बड़ी दुखी है तो उसका हो रहा होता है कि भाई इसका क्यों नहीं हो रहे, क्यों उसके साथ इतना जुल्म कर रहे हैं ससुराल वाले। लेकिन जब हम खुद इस पोजीशन में आते हैं ना तो सबसे बुरे हम खुद बन जाते हैं। सिर्फ कहानियों तक हमें हैप्पी एंडिंग पसंद है, रियल लाइफ में नहीं पसंद। तो इसलिए मैं कहती थी कि देखिए बीवियाँ सबकी अच्छी होती हैं, बेटियाँ सबकी अच्छी होती हैं, बहनें सबकी अच्छी होती हैं, लेकिन अगर भाभी अच्छी हो, अगर नंद अच्छी हो, अगर सास अच्छी हो, अगर जेठानी देवरानी अच्छी हो, तो ज़िंदगी जन्नत है, हकीकतन ज़िंदगी जन्नत है। देखिए वो रिश्ते जो आपको वाकई एक कीमत अदा करके आप हासिल करते हो ना, तो उनको आप पॉलिश करो, उनमें बेस्ट बनो। कोई बात बुरी लग गई इग्नोर कर दो यार, बात दिल में ना रखो, आगे बढ़ो, ज़िंदगी आगे बढ़ने का नाम है। और अपनी जेंडर के लिए आसानियाँ दो, एक औरत दूसरी औरत को आसानी देगी तो यकीन माने ज़िंदगी जन्नत है। अब ये देखिए आपसे बातें करते करते रोटी सालन की तरह मैं खा गई हूँ cinnamon roll. <laughs> अंग्रेज़ों की रूह तड़प जानी है कि ये किस तरह खा रही है। <laughs> तो बस आपने मेरी बात सुन ली। आप लोगों ने अच्छी ख़वातीन बनना है, अच्छी औरत जिसको कहते हैं ना, हर रूप में अच्छी बनना है, सिर्फ बहन बेटी बीवी के रूप में नहीं, ये इन रिश्तों में सबसे ज़्यादा अच्छा बनना है जिनको हम पे करके हासिल करते हैं, जिसमें हम जान मारते हैं कि यार हमारी एक जगह बने इस ससुराल में। तो कोशिश करें कि अगर किसी को आपकी ज़रूरत है, आपकी देवरानी को, आपकी किसी नंद को, तो प्लीज़ उसकी हेल्प करो, ठीक है। अच्छा जनाब ये देखो, इसको मैं अब कवर करके रख दूंगी, रात को जब तनवीर साहब आएंगे तो फिर वो खाएंगे और जब वो तारीफ़ करेंगे फिर मेरा दिल बहुत खुश हो जाएगा।
अच्छा, आप इसको सेव कर सकते हो, cinnamon rolls को छः महीने भी कर सकते हो। मैंने जैसे प्रूफिंग के लिए रखे थे ना, आपने बेक नहीं करना है इनको, सिर्फ प्रूफ करके ना आपने इनको प्लास्टिक के डब्बे में एयर टाइट बॉक्स में डाल के ऊपर क्लिंग रैप करके आपने इसको फ्रीज़र में डाल देना। छः महीने भी यूज़ करोगे तब भी ख़राब नहीं होंगे। बस जब यूज़ करना होगा फ्रिज में से निकालो, ठीक है, उसको रूम टेम्परेचर पे लाएँ, उसे ट्रे में सेट करें, बेक करें और उसके बाद frosting करके डन। चलिए जनाब, मुझे आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा, दुआ में याद रखिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।